नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि समुद्र की दुनिया अपने आप में बहुत बड़ी और रहस्यों से भरी मानी जाती है। आज तक दुनिया में समुद्र से जुड़े जितने भी रहस्यों का पता चला है, वो समुद्र के कुल रहस्यों का एक परसेंट भी नहीं माना जाता। आप सब लोगों ने इस बात को देखा होगा कि आए दिन समुद्र से कुछ न कुछ ऐसा निकलता रहता है जो कि अपने आप में काफ़ी अनोखा और दुनिया को हैरान कर देने वाला होता है। ऐसा ही कुछ हुआ है Madagascar के समुद्र में, जहां पर मछुआरों के हाथ समुद्र से कुछ ऐसा लगा है कि जिसने पूरी दुनिया को काफ़ी हैरान करके रख दिया। Madagascar के समुद्र में मछुआरों के हाथ कुछ ऐसा लगा है कि जिसके मिलने से काफ़ी हड़कंप मच गया है। Madagascar के समुद्र में मछुआरों के हाथ दुनिया की सबसे बूढ़ी मछली हाथ लगी है, जो कि लगभग बयालीस करोड़ साल पुरानी बताई जा रही है। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि ये मछली अब तक पूरी तरह से जीवित है। जैसे ही इसकी सूचना वैज्ञानिकों को मिली, वैसे ही वैज्ञानिकों ने इस मछली को अपने कब्जे में ले लिया। मछली की इस प्रजाति को कोलेनेथ कहा जाता है। दुनिया को हैरान करने वाली ये मछली अपने आप में इसलिए भी अनोखी मानी जाती है क्योंकि इस मछली के चार पैर होते हैं। वैज्ञानिकों ने इस मछली को अब तक पूरी तरह से विलुप्त मान लिया था। दुनिया की इस सबसे पुरानी या यूं कहें कि बूढ़ी मछली को शार्क हंटर्स ने समुद्र की गहराई में से निकाला है। वैज्ञानिकों ने इसे डायनासोर के साथ ही विलुप्त मान लिया था, लेकिन अब इस मछली के मिलने से वैज्ञानिक काफ़ी आश्चर्य में है। ये मछली समुद्र की लगभग 300 से लेकर के 500 फीट की गहराई में रहती है और इतनी गहराई में मछली का अब तक जीवित रहना अपने आप में काफ़ी चमत्कार या यूं कहें कि हैरान करने वाला है। मछली के मिलने के बाद वैज्ञानिकों ने इस बात को कहा है कि ये मछली Madagascar की जिस जगह पर मिली है उस जगह पर इस मछली के होने की उम्मीद बहुत पहले से लगाई जा रही थी। हालांकि ये मछली अब जा कर के Madagascar की उस जगह पर मिली है। वैज्ञानिकों ने इस मछली के मिलने पर बहुत ज़्यादा खुशी जताई है और इस बात को कहा है कि इस मछली से उन्हें बहुत कुछ जानने को मिलेगा। दोस्तों, इस बात में कोई दो राय नहीं कि हमारी ये समुद्री दुनिया अपने आप में रहस्यों से भरी हुई है और आज तक समुद्र के रहस्यों का एक परसेंट भी पूरी दुनिया के वैज्ञानिक और देशों के द्वारा नहीं जाना जा सका है, जिस कारण से आज भी समुद्र से बहुत सी चीज़ों के मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। दोस्तों, आप लोगों का समुद्र के बारे में क्या सोचना है, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही।